हाँ, मैं भूल गया था रिकॉर्डिंग ऑन करना, <laughs> thank you आपको याद दिलाने के लिए। चलिए, एन एफ ई हमने बताया था सर, डेल्टा जी हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था। Delta G is the Gibbs free energy होता है। जो बच्चे लास्ट लेक्चर अटेम्प्ट नहीं कर पाए हैं वो पहले आप पहले इससे पहले वाले लेक्चर को अटेम्प्ट जरूर करें, और जैसे आप, ठीक है ना, जैसे आप जो है उसे पढ़ेंगे तो आपको ये बढ़िया से और भी ज्यादा बढ़िया से समझ में आ जाएगा। ओके सो गाइज, आप देखिए delta G is equal to minus of N F E मैंने बताया था, और जहां पे एन की वैल्यू क्या है, number of electron involve that redox reaction. उस रेडॉक्स रिएक्शन में जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होंगे सर, वो जो वैल्यू होगी वो एन के इक्विवेलेंट आ जाएगी। एक मिनट है, ओके ठीक है ना। तो आप ये कहना चाहते थे कि सर जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उसमें आप इन्वॉल्व करोगे वो आपके डायरेक्ट जो है एन में आ जाएंगे। एफ is equal to क्या है, फैराडेज, मतलब number of charge carried by one mole of electron. तो एक मोल इलेक्ट्रॉन मैंने आपको बताया था nine six five double zero coulomb के बराबर चार्ज को कैरी करता है। या आप लोग जानते हैं कि सर वन फैराडेज की जो वैल्यू होती है वो होती है nine six five double zero coulomb के इक्विवेलेंट होती है। ये शायद आप लोगों ने बढ़िया से पढ़ा होगा। तो आइए सर एक बात बताइए, अगर मैं डेल्टा जी not लिखता हूं तो डेल्टा जी not का मतलब क्या होता है भाई? डेल्टा जी not का मीनिंग हो जाएगा standard Gibbs free energy. Standard Gibbs free energy को क्या बोलेंगे आप, ठीक है ना, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी को आप लोग क्या बोलेंगे, आप लोग स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी को बोलेंगे डेल्टा जी not. तो देखो delta G naught is equal to आप क्या लिखोगे, delta G naught is equal to minus N F, और लेकिन जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ जाएगा वो ई नॉट के टर्म में आ जाएगा, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू हो जाएगी। समझ में आता है सभी को? से यस और नो बोलिए बच्चों, शाबाश।
Yes sir.
Yes.
ठीक है ना, बहुत मजेदार टॉपिक है standard Gibbs free energy. Sir आपने कहा स्टैंडर्ड का मतलब sir one mole concentration, one A T M pressure, two ninety eight kelvin temperature, but standard बोल देते हैं, ठीक है ना। और उसमें जब आप स्टैंडर्ड टर्म लगा रहे हैं तो नॉट लगा देंगे, डेल्टा जी पे क्या कर देंगे आप, नॉट लगा देंगे। सर जब नॉट लगाएंगे तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी तो नॉट के टर्म में हो जाएगा, होगा नहीं होगा? बड़ी सिंपल सी बात है। ओके अब सुनो भाई, सर क्वेश्चन तो ठीक है, हम लोग सर ये फॉर्मूला तो ठीक है पढ़ लेंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूं, एक बहुत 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 पॉपुलर टाइप का एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कम से कम दो या तीन बार एग्जामिनेशन में आ गया है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। इस क्वेश्चन को सॉल्व भी मैं ही करूंगा, बस आपको थोड़ा सा पढ़ना है, क्वेश्चन समझना है। देखिए तो क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन क्या दिया था, the Gibbs free energy, ठीक है ना, the Gibbs energy, ठीक है ना, the Gibbs energy for the decomposition of for decomposition of for decomposition of, आवाज आ रहा है बेटा आप लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
A L two O three at five hundred degree Celsius, ठीक है ना। एक रिएक्शन दिया था और रिएक्शन आपको दिया था two by three two by three A L two O three equal to आपका दिया था four by three A L plus O two, और इसके लिए, ठीक है ना, और आपसे कह रहा था डेल्टा जी की वैल्यू उसका दिया हुआ था plus of nine six six kilo joule per mole, ठीक है ना, इतना आपको ये वैल्यू दिया था। The potential difference needed for, और उसके बाद लिखा हुआ था the potential potential difference का मतलब ई की वैल्यू पूछ रहा हो, डिफरेंस समझ रहे हैं ना, पोटेंशियल का मतलब ई की value needed for needed for electrolytic reduction of electrolytic reduction of A L two O three at five hundred degree Celsius. Okay, तो बच्चों जरा पहले क्वेश्चन को पढ़िए आप लोग, ठीक है ना, जरा सा पहले आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए भाई, मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये क्वेश्चन क्या है। देखिए देखिए बच्चों ये क्वेश्चन क्या है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। The Gibbs free energy for the decomposition of A L two O three at five hundred degree Celsius, मतलब कोई एल्यूमिनियम ऑक्साइड एक जो है, ठीक है ना, कोई इलेक्ट्रोलाइट दिया गया है, इसके लिए आपसे बोला है जो गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू वो है वो आपको दी गई है, ठीक है ना। ये रिएक्शन है इसके रिस्पेक्ट में, और आप जरा देखिए ध्यान से, और साथ में उसने डेल्टा जी दिया है लास्ट में, देखिए the potential difference needed for electrolytic reduction of A L two O three. Electrolytic reduction के लिए इसमें क्या पोटेंशियल डिफरेंस आएगा ये आपसे पूछ रहा है, निकाल सकते हैं। पहले देखो भाई क्वेश्चन समझ में आया क्या नहीं, बोलो बच्चों।
सर वापस समझाओ ना क्वेश्चन एक बार।
क्वेश्चन में ये कहा गया है कि Gibbs free energy for decomposition of A L two O three at five hundred degree Celsius, मतलब ये जो इलेक्ट्रोलाइट दिया गया है इसका डिकम्पोजिशन ये हो रहा है, जो रिएक्शन दी गई है ना ये, इसमें इस रिएक्शन को डिकम्पोज होने में इतना amount of energy delta G लग रहा है, ठीक है ना। तो इस डिकम्पोजिशन या इस इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन के लिए जितना पोटेंशियल यूज होगा उस पोटेंशियल को आपको निकालना है। समझा या नहीं समझा आप लोग?
Yes sir.
तो अब देखो बच्चों कैसे निकालते हैं। सर बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये तो। Sir delta G is equal to हम ऐसा लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं, एन एफ ई not, बोलो एन एफ ई लिख सकते हैं क्या? ई की वैल्यू आपको निकालना है, निकालना है या नहीं निकालना है बोलिए सब लोग। डेल्टा जी आपको पता होना चाहिए। तो डेल्टा जी क्या हो जाएगा, इसमें लिखा हुआ है nine six six kilo joule में है ना, तो किलो जूल को काय में कन्वर्ट कर दो, जूल में कन्वर्ट कर दो। अरे हाँ या ना तो बोलो बच्चों।
Yes sir.
Yes sir.
F की वैल्यू क्या हो जाएगी, nine six five double zero coulomb के इक्विवेलेंट होगी नहीं होगी? जब F की वैल्यू इतनी होगी तो देखो तो सर N की वैल्यू कितनी होगी? क्या कोई स्टूडेंट N की वैल्यू निकाल पाएगा क्या?
Sir six.
Yes sir, six.
नहीं बच्चों, इस टाइप की क्वेश्चन के लिए कैसे निकालते हैं N की वैल्यू, वो मैं आपको आज समझाने जा रहा हूं।
Yes sir.
आज तक आपका सामना ऐसी क्वेश्चन से नहीं हुआ है। जब जब भी मैंने आपको पढ़ाया है तब तक आपको जो है ऐसी क्वेश्चन पहली बार आई हुई है आज। तो मैं देखो यहाँ पीछे से O two है ना, O two है ना, तो ये O two को आपको लगाना नहीं है, हमें तो बस डिकम हमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन अपनी मर्जी से बैलेंस करना होता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या करना होता है रेडॉक्स रिएक्शन में, अपनी मर्जी से बैलेंस करना होता है या नहीं होता है? बोलो बच्चों, बोलिए, बैलेंस करना होता है या नहीं होता है हमको? हमें बैलेंस खुद ही करना पड़ेगा।
Yes sir.
तो देखो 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 यहाँ एल्यूमिनियम कितना है, एल्यूमिनियम देखो रिएक्टेंट में कितना है बच्चों, फोर बाई थ्री है, तो फोर बाई थ्री प्रोडक्ट में है। लेकिन ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन देखो कितना है, ऑक्सीजन आप देख रहे हैं थ्री टू जा सिक्स और सिक्स बाई थ्री मतलब ऑक्सीजन आप देख रहे हैं कितने ऑक्सीजन है, यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है तो मतलब दो एच टू ओ लगाना पड़ेगा, नहीं लगाना पड़ेगा मुझे?
और Hydrogen कितने बढ़ गए इधर, चार बच गए, तो फोर एच लगाना पड़ेगा।
Yes sir.
अभी भी कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया है, मैं फिर से एक बार इस इक्वेशन को यहाँ पे लिख रहा हूं। देखो two by three A L two O three, जैसा कि मैंने आपको बताया इस टाइप की इक्वेशन में इस टाइप की इक्वेशन में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को हमें अपने आप बैलेंस करना पड़ता है, समझ रहे हैं ना, हम लोगों को खुद से बैलेंस करना पड़ेगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को, ठीक है। तो देखिए कैसे हम लोग इसको बैलेंस करेंगे। आप यहाँ पे देखो एल्यूमिनियम कितना है बेटा, एल्यूमिनियम कितना है रिएक्टेंट साइड में, बताइए सब लोग, जोर लगाइए जोर लगाइए, बोलो बच्चा, बोलिए बोलिए।
सर ये आपने हाफ रिएक्शन लिखा है।
हाँ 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 बिल्कुल, यहाँ पे जो रिएक्शन दी है ना इक्वेशन में, जो ऑक्सीजन होता है वो अपने आप लगाना पड़ता है। ऑक्सीजन और हाइड्रोजन हमें जब भी कोई रेडॉक्स रिएक्शन सॉल्व करते हैं तो अपनी मर्जी से उसको बैलेंस करना पड़ता है। तो अपनी मर्जी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हमें अपनी मर्जी से डिसाइड करना पड़ता है। समझ में आता सबको? बोलिए बोलिए शाबाश, बोलिए बच्चों, जोर लगा के बोलो शाबाश।
Yes sir.
कुछ लोग तो ऐसे हैं बच्चों, इतने सारे बच्चे हैं यहाँ पे, मैं ओनली देखता हूं, मैं आप लोगों को देखता हूं जैसे कि इतने सारे बच्चे हैं, ओनली दस पंद्रह लोगों का ही आवाज आता है यस और नो में, बाकी लोगों का कभी आवाज नहीं आता है। ऐसा क्यों? मान के चलिए आपके पास नेटवर्क नहीं है, तो आप मैसेज में अगर एटलीस्ट आप जवाब दें तो मुझे पता तो लगेगा। और कुछ बच्चों को तो डाउट भी नहीं आता है। ऐसा क्यों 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 ऐसा क्यों होता है भाई, बताइए, ऐसा क्यों होता है? चलिए कोई बात नहीं है, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल कान खोल के रखिएगा बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आप देख रहे हैं इस रिएक्शन में मैंने बताया कि सर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को हमें खुद से बैलेंस करना पड़ेगा, खुद से हमें रखना पड़ेगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। जहां ऑक्सीजन की कमी होगी वहां मुझे वाटर ऐड करना पड़ेगा, जहां हाइड्रोजन की कमी होगी वहां मैं H plus ion को ऐड करके रखूंगा। अब देखो एल्यूमिनियम कितना है बेटा यहाँ पे, देखो टू टू इंटू टू है ना, two into two, two two जब फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री प्रोडक्ट में है नहीं है, है ना?
है भाई, बिल्कुल है। तो सर अब देखिए एक बात बताइए सर, अब ऑक्सीजन कितना है? ऑक्सीजन आप देख रहे हैं, देखो थ्री टू जा six by three, six by three कितना होता है? सिक्स बाई थ्री कितना होता है? टू, समझ रहे हैं ना। तो ऑक्सीजन कितना है इधर, इधर ऑक्सीजन दो है, रिएक्टेंट में दो है, तो मैं यहाँ दो ऑक्सीजन चढ़ाने के लिए क्या कर दूंगा, दो वाटर के मॉलिक्यूल को लगा दूंगा। जैसे ही मैंने सर दो वाटर के मॉलिक्यूल को लगाया तो यहाँ पे कितना हाइड्रोजन बढ़ गए, चार हाइड्रोजन बढ़ गए। तो मैं सर क्या कर दूंगा, फोर एच प्लस आयन को नहीं लगा सकता हूं क्या सर? बिल्कुल लगा पाऊंगा। और सर जैसे ही चार एच प्लस लगाए तो चार पॉजिटिव चार्ज इधर आए, तो चार पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए मुझे इसमें कितने इलेक्ट्रॉन ऐड करने पड़ेंगे, फोर इलेक्ट्रॉन ऐड करने पड़ेंगे।
Four.
तो total number of electron involve in this redox reaction कितना हुआ बेटा, कितना हुआ बोलिए?
Four. Four.
सब लोगों को दिख रहा है या नहीं?
Four electron.
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो सर एन की वैल्यू मैं अब यहाँ पे कितना लिख दूं, फोर। तो आप मुझे बताइए क्या अब आप ई की वैल्यू निकाल सकते हैं क्या? Nine six six into ten to the power three divided by आप कितना बोलोगे बच्चों, N F four into nine six five double zero coulomb. अब आप इसको डिवाइड करिए फोन से, अपने कैलकुलेटर से, और फिर मुझे बताइए आंसर कितना आ रहा है।
सर वो माइनस का क्या होगा?
हाँ हाँ सॉरी, माइनस भी लगाइए, माइनस भी लगाइए, माइनस भी लगाइए, बिल्कुल। माइनस कितना आ रहा है बेटा answer?
Minus zero point zero two into ten to power three.
Minus
Zero point zero two into ten to the power three.
सबका इतना ही आ रहा है क्या? आप इसको शॉर्टकट में ऐसे भी कर सकते हैं, देखो ten to the power three को आप वन थाउजेंड ऐसा कर दीजिएगा, तो इसको आप nine six six zero divided by four into nine six five, अब कितना आ रहा है?
Sir minus two point five zero.
एक मिनट है, मैं भी कर लेता हूँ। सब लोगों का यही आ रहा है answer,
Minus two point
Yes sir, uh, minus two point five zero.
Yes sir.
minus two point five zero ten to the power भी आ रहा है क्या?
No sir.
अकेला minus two point five zero.
Sir सिर्फ two point five minus two point.
Two point five volt आ जाएगा आंसर, समझ रहे हैं ना बच्चों? किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना इसमें? बोलो।
किस, किसी को कोई डाउट है तो बोलिए बो...
No sir.
सर एक बार एन एन वाला से वापस करवाओ ना, इक्वेशन वाला।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बेटा बिल्कुल, देखो देखो शाबाश, बिल्कुल। जिन बच्चों को डाउट आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, एटलीस्ट आप लोग कम से कम ये तो पूछ पा रहे हैं कि सर एक बार और समझाइए। देखो देखो, अच्छा मैं इसको इरेज करता हूँ, ठीक है ना, इस इक्वेशन को इरेज करता हूँ, दोबारा देखिए एक बार फिर से आप लोग देखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है, हमें समझाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बस बात यह है कि कितने बच्चे पूछ पाते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। ओके चलिए आइए देखिए, तो इक्वेशन देखो क्या है, टू बाई थ्री, बहुत ध्यान से देखो, A L two O three है और यहाँ पे four by three A L है। अब जो मेरे पास इधर मेन इक्वेशन थी ना बेटा, इस इक्वेशन में आप देख रहे हैं ऑक्सीजन भी था, तो ये ऑक्सीजन उसने अपने आप बैलेंस करने के लिए रखा हुआ है, इस ऑक्सीजन को उसने अपने आप बैलेंस कर दिया है। लेकिन जब भी कभी भी किसी भी रेडॉक्स रिएक्शन को सॉल्व करते हैं, आप लोगों को एक बात ध्यान रखनी है, हमेशा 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 हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अपने आप बैलेंस किया जाता है। सर जहां जहां ऑक्सीजन की कमी होती है वहां वाटर मॉलिक्यूल को लगा दिया जाता है, और जहां जहां हाइड्रोजन की कमी होती है वहां H plus ion को लगा दीजिएगा। क्लियर हुई बात? बहुत ही सिंपल सी बात बता रहा हूं बच्चा मैं, इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है, समझ रहे हैं ना? सब लोग बहुत ध्यान से सुन पा रहे होंगे, मुझे उम्मीद है आप लोगों पे। सुनिए बच्चों आगे। तो सर ठीक है ऐसा ही करते हैं। तो आइए रिएक्टेंट साइड में कितने एल्यूमिनियम है, बोलो आप लोग बोलो, रिएक्टेंट साइड में कितने एल्यूमिनियम है?
Four by
सब लोग बताइए, सब लोग बताइए बच्चों, सब लोग बताओ बेटा कितने एल्यूमिनियम है रिएक्टेंट साइड में, बोलो तो सही यार।
four by three.
Four by three.
सबको फोर बाई थ्री, तो प्रोडक्ट में भी फोर बाई थ्री है। अच्छा ऑक्सीजन कितने हैं रिएक्टेंट में बताओ,
Two.
सबको टू दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं?
Two.
बोलिए, सबको टू दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं? देखो तीन ऑक्सीजन यहाँ पीछे है, इसको आगे दो से मल्टीप्लाई करिए, थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स बाई थ्री है ना, तो सिक्स बाई थ्री का मतलब दो हो जाएगा। तो यहाँ सर कितना ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है। अरे दो ऑक्सीजन है तो आपको करना क्या है, जहां जहां ऑक्सीजन की कमी होती थी मैंने आपको बताया था वाटर मॉलिक्यूल को लगा दीजिएगा। तो कितने वाटर लगाएंगे सर, दो वाटर मॉलिक्यूल लगाएंगे, नहीं लगाएंगे सर? बिल्कुल लगाना पड़ेगा। तो जैसे आपने दो वाटर मॉलिक्यूल लगाए तो कितना हाइड्रोजन बढ़े प्रोडक्ट में, बोलिए, शाबाश,
Four.
बोलो बालको, बोलो बालको।
Four.
तो फोर एच पॉजिटिव आयन हो गया। अब आप मुझे बताइए क्या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन ऐड करने पड़ेंगे, नहीं करने पड़ेंगे? बोलो बालको।
Yes sir.
तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि सर जो n की वैल्यू आएगी, सर जो n की वैल्यू आएगी वो किसके इक्विवेलेंट आ रही है सर, वो बिल्कुल फोर के इक्विवेलेंट आ रही है। है ना आसान, मजेदार है ना? तो ऐसे इसको सॉल्व करना था। आया समझ में? अब बताओ, अब सबको आ गया फीलिंग आई बेटा क्वेश्चन की?
Yes sir. Yes sir.
फीलिंग आई बेटा सबको क्वेश्चन की?
Yes sir.
चलिए चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और एक नई इंपॉर्टेंट बात लेके एक नई शुरुआत फिर से करते हैं। नई शुरुआत तो बच्चा हम हमेशा नई शुरुआत करते हैं खैर, लेकिन अब मैं जो बताने जा रहा हूं बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं। कई बार क्वेश्चन में स्टूडेंट को कंफ्यूज कर देता है। कंफ्यूज कैसे होता है देखिए, इसका नाम है, इस पॉइंट का नाम है relation between standard potential of half cell containing, relation between standard potential standard potential of half cell containing with different metal level. Heading बड़ी लंबी चौड़ी है इसकी, लेकिन कंसेप्ट है नहीं इतना। लेकिन सर कंसेप्ट इतना बड़ा नहीं है, हेडिंग तो सर है बड़ी लंबी चौड़ी, लेकिन बच्चों कंसेप्ट इतना बड़ा नहीं है। देखिए, relation between the standard potential of half cell containing with different metal electrode, कहने का ये मीनिंग है, आपको कभी कभी क्या कर देगा, जरा ध्यान से सुनिए, आपको कभी कभी एक क्वेश्चन ऐसे देगा, देखिए आपको बोलेगा कि सपोज ए से कोई एक इलेक्ट्रॉन निकल के ए प्लस बन रहा है, समझ रहे हैं क्या? और फिर ये कोई एक इक्वेशन पहले नंबर की इक्वेशन देगा, दूसरे नंबर की इक्वेशन लिखेगा, ए प्लस से आपको बोलेगा ए टू बन रहा है, ठीक है ना। इसके लिए मान के चलो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ई वन दिया और इसके लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ई टू दे दिया है, ठीक है ना। और आपको बोलेगा calculate the calculate the electrode potential of electrode potential of ए से ए टू वाले रिएक्शन का, ए से ए टू वाले रिएक्शन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आपको बोलेगा फाइंड आउट करिएगा। ये कोई कंसेप्ट नहीं है, बस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक बात बताने को मैं आपको जा रहा हूं। समझ में आई बात? जिन बच्चों को समझ में नहीं आई है वो फिर से देखिए। बच्चों आपको क्या करेगा कि कोई एक इक्वेशन दे देगा, ए से ए प्लस बन रहा है बोलेगा, उस रिएक्शन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ई वन दे देगा, ठीक है ना, और दूसरी रिएक्शन दे देगा ए प्लस से ए टू और बोलेगा सर इस रिएक्शन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ई टू है, और आपको कहेगा calculate the electrode potential A से ए टू वाले सेल का निकालिए बोलेगा, मतलब ए से ए से इस वाले सेल से इधर वाले सेल का ऐसे निकालेंगे बोलेगा वो। तो आपको ये नहीं करना है, तो इसका जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा वो मान के चलो ई थ्री, तो देखो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ इस सेल का, जो आपको ये वाला सेल दिया इसका फ्रॉम अबव सेल, ऐसा भी लिख सकता है, from above electrochemical cell, electrochemical cell से बोलेगा, जो ऊपर दिए गए इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हैं इनसे आपसे कहेगा कि आप निकाल के तो दिखाइए। तो बच्चों आपको ये गलती ये नहीं करनी है, आप ऐसा नहीं करेंगे E three is equal to सीधे E one plus E two नहीं करेंगे, समझ रहे हैं क्या? This is the wrong. मेरी बात समझ में आई या नहीं आई पहले मुझे ये बताओ भाई, पहले मुझे ये बताओ मैं मैं क्या कहना चाहता हूं, क्या मैं अपनी बात को सही से कह पा रहा हूं आप लोगों के सामने या नहीं?
Yes sir.
बोलो,
Yes sir.
Yes sir.
क्या मैंने अपनी बात सही से बोली है ना सब लोगों से? बोलो प्राची, बोलिए प्राची। ओके, चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो, तो सर आपको ऐसे नहीं निकालना है, समझ रहे हैं ना, आपको निकालना है Gibbs free energy. Delta G हमारे पास क्या होता है, डेल्टा जी हमारे पास होता है एक एडिटिव प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है ना, एक एडिटिव प्रॉपर्टीज होती है डेल्टा जी। आपको पहले क्या करना होगा, पहली इक्वेशन का सपोज मैंने कहा delta G delta G one है और गिब्स फ्री एनर्जी दूसरे वाले का डेल्टा जी टू है और तीसरे वाले का जी थ्री है। तो आपको ऐसे निकालना होगा, डेल्टा जी के रिस्पेक्ट में निकालना होगा, delta G three is equal to delta G one plus delta G two. समझ रहे हैं बच्चों? इस ऐसे पहले आपको ऐसे निकालना पड़ेगा। देखो कैसे निकालेंगे, तो delta G N three F into E three हो जाएगा तीसरे वाले सेल का, इसका दूसरे वाले का क्या होगा N one F E one plus और ये minus N two F E two, ऐसा होगा नहीं होगा? बोलो, समझ में आया नहीं आया? बोलिए बोलिए।
Yes sir.
Yes sir.
किसी को कहीं पे डाउट है तो पूछो बेटा, शाबाश। किसी को डाउट तो नहीं है ना इसमें, पूछिए। अब देखो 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 सर, एफ की वैल्यू तो सेम ही आएगी ना, एफ तो सर फेराडेज है, नंबर ऑफ फेराडेज। आपको बेटा दिक्कत तो नहीं आ रही ना कुछ सुनने में या कुछ ऐसा दिक्कत तो नहीं आ रहा ना?
No sir.
Okay, तो सर कहने का ये मीनिंग है कि जो डेल्टा, जो एफ की वैल्यू है ये तो फेराडेज है, ये तो सबके लिए एक ही रहेगी ना। तो आप ऐसा करिए, इसको N three F E three minus sign के साथ आगे से, और इसको देखो ये क्या हो जाएगा, N N one E one, ऐसे ही होगा ना, एन वन ई वन, और ये हो जाएगा minus N two minus N two E two, और बाहर क्या ले लूंगा मैं यहाँ पे, बाहर कॉमन क्या ले लूंगा, एफ लूंगा नहीं लूंगा? बोलो ये क्वेश्चन समझ में आया क्या? ये मैथमेटिकल Rearrangement सबको आया बेटा ये समझ में, mathematical rearrangement?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
और भी बच्चे, जो बच्चे हो सकता है बायो बैकग्राउंड के हो, किसी को ऐसा तो नहीं जिसे नहीं आया? बोलो। अरे कोई ऐसा तो नहीं है सर जिसे नहीं आया है? चलिए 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 कोई बात, तो मैं ये एफ से एफ को कैंसिल कर दूं बेटा, तो यहाँ एन थ्री ई थ्री बचेगा is equal to, ये माइनस एक्चुअली ये अंदर मल्टीप्लाई होगा, अंदर मल्टीप्लाई होगा नहीं होगा? अरे बोलो तो सही, N one E one plus N two E two होगा नहीं होगा ये? अरे बोलिए यार, ये समझ में आ रहा ना मैथमेटिकल? बच्चों ये सिंपल मैथमेटिक्स समझ में आ रही है आपको या नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
Okay okay, अब ये माइनस से माइनस इसको ऐसे कैंसिल कर दो, तो N three E three is equal to क्या हो जाएगा, N three E three is equal to क्या हो जाएगा, N one E one plus N two E two होगा नहीं होगा? तो अब इधर देखो, इधर देखो, तो सर फाइनली ई थ्री कैसे निकालेंगे, E three is equal to होगा N one E one plus N two E two divided by क्या हो जाएगा एन थ्री। ये होगा नहीं होगा? बोलिए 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 बोलिए।
Student, ये इक्वेशन क्या सभी बच्चों को समझ में आ गई है क्या? देखो आराम से देखिए, आराम से देखिए, मैं इस पे एक न्यूमेरिकल कराने जा रहा हूं आप लोगों को। अब क्या सबको समझ में आ गई क्या?
Yes sir.
Yes sir. Sir आपका Voice Cut हो रहा है।
Sir.
Sir voice crack हो रहा है सर.
ओके, अब सही आ रहा है आवाज? आवाज अब क्या मेरा सही आ रहा है क्या बच्चा?
अभी सही आ रहा है, लेकिन बार बार लैग होता है,
काफी बार बार आ रहा है क्या ऐसा प्रॉब्लम?
सर अभी नहीं आ रहा।
बीच में होता क्या है ना, थोड़ा बहुत कभी कभार, एक मिनट है
सर, अभी हो रहा है।
ये कहीं ये ईयरफोन हिल रहा है उसकी वजह से तो नहीं हो रहा है?
नहीं सर, ये, ये नेटवर्क का ही कुछ होता है,
नेटवर्क इशू है सर आपका।
बीच बीच में थोड़ा बहुत कभी कभार हो जाता है ये।
सर अभी भी हो रहा है।
अब भी आ रहा है क्या प्रॉब्लम? बच्चों अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है क्या अब है?
No sir.
अच्छा, थोड़ा वीडियो बंद करने के बाद नहीं आ रहा ना प्रॉब्लम? सबको आ रहा है? सबको सही आ रहा है अभी?
Yes sir.
सब बच्चे बताओ भाई, सब लोग बताओ।
Yes
yes sir.
Yes sir.
Sir.
Okay, तो एक मिनट में थोड़ा सा कुछ समय के लिए वीडियो ऑफ रखता हूं, है ना? ठीक है ना, समझ रहे हैं बेटा? बोलिए।
Yes sir.
तो फिर कुछ समय में फिर ऑन करता हूं। तो जरा आप पहले एक काम करो बच्चों, इस वाले इक्वेशन को क्या करो, इस इक्वेशन को अपनी कॉपी में नोट करो। हो गया तो बताना बेटा।
सर लिख लिया।
हो गया सर।
ओके ओके, तो शायद सभी बच्चों ने लिख लिया होगा। आवाज में कोई दिक्कत आएगी तो आप मुझे पूछ सकते हैं। तो ठीक है, मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, मुझे उम्मीद है कि आप लोग उस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। आइए बच्चों, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार इस तरीके से मेडिकल और JEE के एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। इस सिंपल से क्वेश्चन का राज बस इसी फॉर्मूले में था, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिखता हूँ। Question is like this, for process, for process मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कॉपर टू पॉजिटिव और प्लस आपको लिख के देता हूँ इलेक्ट्रॉन is equal to, आपको यहाँ पे लिख के देता हूँ कॉपर प्लस आयन यहाँ पे है, और इसका E is equal to E one मैं लिख देता हूँ zero point one five volt है, ठीक है ना। और दूसरा एक और इक्वेशन ऐसे देता हूँ कॉपर टू पॉजिटिव, ठीक है ना, कॉपर टू पॉजिटिव प्लस यहाँ पे लिख देता हूँ टू इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पे आपको कहता हूँ कॉपर बन रहा है, और सर इसका ई टू आपको दे देता हूँ zero point three three six volt, और आपको कहूंगा calculate the calculate the E E four, E आपको कैलकुलेट करने को कहता हूं कॉपर पॉजिटिव आयन का, और प्लस इसमें एक इलेक्ट्रॉन डाल के और यहाँ पे कॉपर बनाने के लिए, ठीक है ना। तो क्या आप लोग इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं क्या, इसका ई से यस और no?
Yes sir. Yes sir.
तो ठीक है बच्चा, करिए दो मिनट में, सब लोग करिए दो मिनट में।
Sir zero point eight two two.
Okay, और बच्चे?
Yes sir, zero point eight two two.
Sir zero point five two आ रहा है।
Zero point eight two two.
यार एक क्वेश्चन के दो आंसर नहीं आ सकते बेटा।
सर यहाँ हमें केमिकल रिएक्शन को फर्स्ट वाले को सर उल्टा करना पड़ेगा।
हाँ उल्टा करना पड़ेगा इक्वेशन को।
हाँ सर, उल्टा करने के बाद sir zero point five two आ रहा है।
अरे क्वेश्चन को उल्टा नहीं किया क्या और लोगों ने? ऐसा कौन बोली, ऐसा बोली क्या? ऐसा ना बताया वो पहले आंसर।
Yes sir.
बेटा वो उसको उल्टा नहीं किया क्या?
नहीं सर, नहीं किया था।
नहीं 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 करिए। देश जानी, देश जानी ने कैसे किया बेटा?
सर मैंने उल्टा नहीं किया था, डायरेक्ट किया था।
उल्टा करो, उल्टा करो, उल्टा करो, उल्टा करो, ऐसे थोड़े ना हो जाएगा यार। उल्टा करिए, उल्टा।
Sir minus sir minus zero point five two two.
Good, यही आ रहा ना उसका आंसर, सबका यही आ रहा।
Sir plus two point five two आ रहा है।
Sir plus plus zero point five two आएगा ना।
sir plus आएगा।
प्लस प्लस आएगा तो प्लस। अब सुनो, उल्टा करेंगे तो ई जो <clears throat> अच्छा आपने बच्चों इक्वेशन फर्स्ट को उल्टा किया होगा तो उसका ई वन के आगे माइनस साइन आ जाएगा।
Yes sir.
नहीं समझे क्या? नहीं समझे?
सर करवाओ ना आप।
ओके मैं मैं खुद कर देता हूं। देखिए आपके पास यहाँ पे देखो बच्चों, इस इक्वेशन में एन वन वन है, इस इक्वेशन में सर आपके पास एन टू टू है, तो सर तीसरे वाले इक्वेशन में जो एन थ्री आएगा ये कितना है, वन है। अच्छा सर एक बात बताइए, उल्टा क्यों करेंगे? आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन ऐसा भी आ रहा होगा कि सर उल्टा किस बेस पे करते हैं। देखिए देखिए बच्चों उल्टा करता हूं।
Yes sir.
देखो आप देख रहे हैं कि जो कैलकुलेट जो मेन इक्वेशन है जिसमें हमें, मेरा आवाज सही आ रहा है बेटा अभी?
यस सर, सही आ रहा है।
आप एक बात खुद देखिए कि जो मेन इक्वेशन है कॉपर प्लस, इसमें जिसका आपको ई थ्री कैलकुलेट करना है वो तो ये वाली इक्वेशन है। इसमें कॉपर पॉजिटिव आयन रिएक्टेंट में है, रिएक्टेंट में है या नहीं है आप बताओ। तो जो आपके पास इक्वेशन फर्स्ट है इसमें कहाँ है कॉपर प्लस, प्रोडक्ट में है ना। तो मैं इक्वेशन फर्स्ट को मैं ऐसा लिखूंगा ना, इक्वेशन फर्स्ट को इनवर्स करूंगा, उल्टा करूंगा, ठीक है ना, इनवर्स ऑफ इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है ना। और जब इक्वेशन और प्लस उसमें इक्वेशन सेकंड को ऐड करूंगा तो देखिए इक्वेशन फर्स्ट को जैसे मैंने इनवर्स किया, copper plus is equal to आपने देखा बच्चा कि कॉपर टू पॉजिटिव आ गया है, इसमें कॉपर टू पॉजिटिव आया और इसमें ये इलेक्ट्रॉन आपने देखा इस तरीके से, ठीक है ना, ऐसे इलेक्ट्रॉन आप ऐड कर रहे थे। तो इसके आगे जो ई वन के आगे साइन आ जाएगा, माइनस आएगा नहीं आएगा, zero point one five volt. आपने उल्टा कर दिया ना इक्वेशन को। और देखो कॉपर टू पॉजिटिव से दूसरा इक्वेशन यही है, two electron is equal to आपने ऐसे कॉपर लिखा नहीं लिखा, और इसके आगे E two is equal to zero point three three six. अब देखो कुछ बच्चे ऐसा कह रहे होंगे कि सर जब आप इक्वेशन को बैलेंस करेंगे तो आपको यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन करने पड़ेंगे, ऐसा बोल रहे होंगे ना। इस कॉपर टू प्लस से कैंसिल करिए। आपने ऐसा सुना होगा कि इक्वेशन फर्स्ट को दो से मल्टीप्लाई करने पे तभी यहाँ दो इलेक्ट्रॉन कटेंगे, ऐसा सुना होगा ना। कर दीजिएगा, कोई दिक्कत थोड़े ना है, कर दीजिएगा। उससे आपको अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको जो है ये ये नहीं करना है, आपको ये चीज कन्वर्ट नहीं करनी पड़ेगी कि आप जो है डेल्टा जी में दो से मल्टीप्लाई नहीं करोगे। आप चलिए ये सब छोड़ दीजिए, मैं आपको समझा देता हूँ डायरेक्ट। देखिए तो देखो रिएक्टेंट में आपके पास क्या बचा हुआ है, यहाँ कॉपर प्लस बचा हुआ है और यहाँ पे क्या बचा हुआ है बेटा आपका प्रोडक्ट में क्या बना, कॉपर बना नहीं बना। अब देखो कॉपर बन गया तो सर आपके पास जो इक्वेशन जिसका कैलकुलेट करना था वही इक्वेशन आपको मिल गई ना, जिस इक्वेशन का कैलकुलेट करना था वो मिल गई ना। कैसे मिली वो इक्वेशन? आपने जैसे ही सर इनवर्स किया और इनवर्स करने से तुरंत वही इक्वेशन आपको मिल गई। मिली या नहीं मिली? बोलिए हाँ या ना, बोलो, बोलिए जोर से, सब लोग बोलो, सब
Yes sir.
Yes sir.
सब लोग डाउट है तो बोलो। अच्छा चलिए तो ठीक है सर। तो इक्वेशन फर्स्ट का अगर आप डेल्टा जी वन निकालेंगे तो G one is equal to क्या हो जाएगा बेटा, वन इंटू एफ को ऐसे, एफ को कुछ करना नहीं है, वन इंटू देखो minus of one into minus of zero point one five volt आएगा, तो ये कितना हो जाएगा plus of zero point one five volt आएगा नहीं आएगा, डेल्टा जी वन आएगा नहीं आएगा बोलो।
Yes sir.
Delta G two कितना आएगा, डेल्टा जी टू आएगा माइनस ऑफ, ऐसा लिखेंगे नहीं लिखेंगे आप चाहे तो। अच्छा ये सब नहीं भी लिखना चाहते हैं तो देखो, अगर सर आप ये सब नहीं भी लिखना चाहते,
डायरेक्ट लास्ट वाले फॉर्मूला में पुट करेंगे फिर भी आंसर आएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही कर रहा हूं मैं, वैसे ही कर रहा हूँ, सही बोल रहा था मैं, वैसे ही कर रहा हूँ क्योंकि आपने जैसा किया मैं वैसे ही कर रहा हूँ। मेरे पास एक नहीं बच्चों बहुत सारे रास्ते हैं आंसर निकालने का, मेरे पास एक नहीं बहुत सारे रास्ते हैं। तो अच्छा फॉर्मूला क्या था, E three, E three is equal to क्या था बेटा, N one E one plus N two E two divided by N three. देखो एन वन की वैल्यू वन, ई वन की value minus zero point one five, ऐसा ही था, प्लस एन टू की वैल्यू कितनी है टू और ई टू की वैल्यू कितनी है zero point three three six और सर एन थ्री की वैल्यू कितनी है वन। तो अब मुझे बताइए minus zero point one five plus इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा zero point six seven two, ऐसे ही आएगा क्या?
Yes sir.
बोलिए यार, बोलिए बोलिए, कहीं गलत तो नहीं कर रहा हूं ना मैं?
Yeah.
Zero point six seven two divide upon one, तो ओवरऑल ई थ्री कितना आ रहा है, प्लस ऑफ कितना आया
No sir, बराबर।
Zero point five
zero point five
Zero point five two
two.
two volt. अब समझ में आ गया बेटा आप लोगों को? अरे बोलो
Yes sir.
Yes sir.
बोलिए सबा। अच्छा अभी भी क्या किसी स्टूडेंट को प्रॉब्लम आई है तो बोलिए मुझसे, मुझसे बोलिए, दिक्कत तो नहीं आई ना किसी को? अरे बोलो तो सही।
No sir, no problem.
No sir.
Okay, अब क्या आप लोग एक क्वेश्चन और करना चाहते हैं क्या?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए एक और आप प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चन टू मैं आप लोगों को दे रहा हूं, क्वेश्चन नंबर टू मैं यहाँ पे लिख के देता हूं, देखिए, और आपको गिवन है। मैं थोड़ा सा क्वेश्चन शॉर्ट में लिखूंगा क्योंकि नहीं तो क्वेश्चन लिखने में टाइम बहुत ज्यादा चला जाता है। ई नॉट की वैल्यू आपको दी हुई रहेगी F E three positive upon F E equal to आपको दिया हुआ रहेगा minus of zero point zero six volt है। और सर ई not of दूसरा इक्वेशन दिया हुआ है आपको। मैं एक दिन एक पूरा पीडीएफ इसकी डी पी पी लाऊंगा, कम से कम बीस से तीस चालीस पचास क्वेश्चन की, उस दिन हम पूरा उसी को सॉल्व करेंगे, समझ रहे हैं ना। फोर थ्री नाइन वोल्ट दिया हुआ रहेगा और आपसे बोलेगा calculate the calculate the E naught of the three third जो भी होगा फॉर एक इक्वेशन आपको दे देगा। कौन सी इक्वेशन देगा? Iron three positive plus electron is equal to iron two positive. इसके लिए आपको बोलेगा फाइंड आउट करिए। तो क्या आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं क्या? बोलिए।
बोलो बोलो, शाबाश।
Yes sir.
Yes
yes
सब बच्चे बिल्कुल जोर लगा के करना शुरू कर दो बच्चों, सॉल्व इसको करिए, शाबाश। ओके, अभी अभी ठक्कर, अभी ठक्कर आवाज आ रही बेटा, सुन पा रहा, समझ में आ रहा अभी ठक्कर को? अभी ठक्कर?
Yes sir.
Okay, और दूसरा कौन है? देश जानी, Prem Patel.
Yes sir.
Pratham Patel.
Yes sir, आवाज आ रही है।
अच्छा, हेली, हेली, हेली क्या ना, हेली को समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Okay okay, Kausha क्या नाम है, कौशा है क्या?
Yes sir.
अच्छा, Jiya Patel, Mahi Pari.
Yes sir.
Pratham Shah.
Yes sir.
Rohan Meet Shah.
Yes sir.
Yes sir.
और श्रेय, श्रेय को समझ में आ रहा है?
Yes sir.
और कौन है भाई? हीत, हीत को समझ में आ रहा है? Prachi, Isha.
Yes sir.
Sir plus of zero point seven seven आ रहा है।
Yes sir, zero point seven seven आ रहा है।
रुक जा बेटा दो मिनट, रु, रुको बेटा दो मिनट।
प्लस
प्राची, प्राची को भी आ रहा है समझ में?
Yes sir.
Tejashri.
Yes sir.
Tejashri कहाँ से देख रही वीडियो, कहाँ से कहाँ से पढ़ रही है? अहमदाबाद से?
Yes sir.
Rudra Patel, Shubham.
Yes sir.
Dhyey Patel.
Yes sir.
और कौन है, कौन है, कौन है? और सिद्धांत, सिद्धांत, सिद्धांत कहाँ हो बेटा, आवाज नहीं आ रही आपको मेरी? कुछ बच्चों के मैं नाम नहीं ले पा रहा हूं। मिशिका, मिशिका को आ रहा है कुछ समझ में?
Yes sir.
Okay, और सालवी?
Yes sir.
Jainil, Jainam?
Yes sir.
Riddhi?
Yes sir.
Riddhi के साथ एक और लड़की थी, वो क्या नाम था उसका, कहाँ है वो?
ओके चलिए बच्चों, चलिए चलिए तो ठीक है, आइए लौट चलते हैं अपने कंसेप्ट पे, अपने क्वेश्चन पे, है ना।
Sir zero point seven seven volt आ रहा है प्लस ऑफ।
ओके अच्छा जीरो, हाँ शायद इतना ही आ रहा है क्या? सबका आंसर यही आ रहा है क्या?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
चलो बच्चों, जो लोग नहीं कर पाए हैं मैं उनके लिए भी कर देता हूं, जिन लोगों ने कर दिया है मैं उनके लिए भी करता हूं। तो देखिए पहला इक्वेशन इससे बनेगा, दूसरा इक्वेशन इससे बनेगा। तो पहला इक्वेशन आप देख रहे हैं सर, आयरन थ्री पॉजिटिव से आपका क्या बन जाएगा, आयरन थ्री पॉजिटिव से आयरन के लिए बनेगा। तो सर यहाँ पे नंबर ऑफ एन वन की वैल्यू तीन आ जाएगी, और सर ये जो ई थ्री की जो वैल्यू हो जाएगी ये क्या है यहाँ पे zero point zero three six volt है, ठीक है ना। सर दूसरा इक्वेशन क्या बनेगा सर, आयरन टू पॉजिटिव से आप सर क्या बनाएंगे सर, यहाँ पे आयरन बनाएंगे, और ये वैल्यू ई थ्री की, अच्छा सॉरी ऊपर वाली वैल्यू ई वन है और दूसरी वाली ई टू है, तो इसकी ये जो वैल्यू आएगी minus of zero point four three nine volt आएगी नहीं आएगी बोलो सब लोग? ऐसा ही क्वेश्चन बनेगा, बिल्कुल सही है। अब सुनो बच्चों, अब आप मुझे एक बात बताइए, आपको इस इक्वेशन का ई थ्री निकालना है। देखो आयरन थ्री पॉजिटिव इसके रिएक्टेंट में है, जो कि हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट में रिएक्टेंट में है, आयरन टू पॉजिटिव प्रोडक्ट में है इसके, लेकिन सर दूसरे इक्वेशन में आयरन टू पॉजिटिव इसने कहाँ डाल दिया है, इसने दूसरे इक्वेशन में आयरन टू पॉजिटिव कहाँ डाल दिया है, रिएक्टेंट में। तो हमें इक्वेशन टू को क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन सेकंड को क्या करना पड़ेगा, इनवर्स करना पड़ेगा, इनवर्स और प्लस उसमें इक्वेशन फर्स्ट ऐड करना पड़ेगा। तो देखो इक्वेशन फर्स्ट पे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, अरे इक्वेशन फर्स्ट पे बच्चा क्या फर्क पड़ेगा, कुछ भी नहीं। आयरन आप इस तरीके से लिखोगे तो ये सर ई वन की वैल्यू हो जाएगी minus zero point zero three six volt. जो बच्चे नहीं समझ पाए थे वो समझे। सेकंड को इनवर्स करिए तो ये आयरन से क्या बन जाएगा, आयरन टू पॉजिटिव बन जाएगा। तो सर यहाँ पे एन टू की वैल्यू कितनी आएगी, दो आएगी नहीं आएगी। तो सर यहाँ पे जो ई टू की वैल्यू आएगी उसका साइन चेंज आएगा नहीं आएगा दूसरे वाले में, तो दूसरे वाले का साइन चेंज होके क्या आ जाएगा, plus of zero point four three nine volt. क्या मैं अपनी बात आप लोगों से सही से कह पाया हूं क्या, बोलो?
Yes sir.
Yes sir.
Okay चलिए चलिए तो लगाइए formula, E three is equal to E three is equal to आप क्या लगा देंगे, ठीक है ना। अच्छा ई not three लिख लीजिएगा, चलो ठीक है, ई नॉट लगा दीजिएगा, कोई बड़ी बात थोड़ी ना है sir. E naught three, E naught three लगाइए, ई not three कोई बड़ी बात थोड़ी ना है। E naught three is equal to N one E naught one plus N two E naught two.
divided by N three होगा नहीं होगा? बोलिए शाबाश। और सर इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, और देखो इसके आगे कैसा साइन है, minus zero point zero three six plus N two, N two की वैल्यू दो है, टू इंटू इसके zero point four three nine divide by आप काई से करोगे, इसको डिवाइड करोगे बच्चों आप काई से, मैं यहाँ पे लिखा हुआ हूँ, देखो देखो कितना इलेक्ट्रॉन से डिवाइड करोगे, वन से डिवाइड करोगे। अच्छा आप बताओ E naught three, calculator use करिए, यूज करिए अपना कैलकुलेटर, सब बच्चे यूज करिए, शाबाश। कितना आएगा
सर थर्ड वाली इक्वेशन में एन इक्वल्स थ्री नहीं आएगा?
काई में? थ्री तो लिखा है,
नहीं तो डिवाइड में थ्री नहीं आएगा, N three equals.
N three नहीं आएगा ना, एन की वैल्यू नहीं देख रहे हो, नंबर वन ऑफ इलेक्ट्रोड एक ही तो है यहाँ पे, प्लस थ्री से प्लस थ्री से प्लस टू चार्ज गया है ना, प्लस थ्री से तो एक ही का तो डिफरेंस आया है, चार्ज में कितने का डिफरेंस आया, एक ही का तो आया है।
Yes sir.
अब बताओ आंसर कितना आया, बोलिए कितना आया?
Plus of zero point seven seven.
Plus of zero point seven seven.
Zero point seven seven volt, this is the correct answer. उम्मीद करता हूं बच्चों ये टॉपिक आपको बढ़िया से समझ में आ रहा होगा, बहुत मजेदार टॉपिक है ये, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना इसमें? बोलिए, नोट करिए, जिसे नोट करना है, जिसको समझना है एक बार देख लीजिएगा स्क्रीन पे, आपको मैं थर्टी सेकंड का टाइम देता हूं, फिर दिक्कत आएगी फिर पूछिए पूछिए, लेकिन पूछिए तो सही बच्चों, जरूर पूछिए।
No sir.
आया समझ में? ठीक है जी, ओके बेटा, बढ़े आगे क्या? बोलिए बढ़े, बताओ तो सही, आगे बढ़े या रुके रहे और बोलो। अरे कोई तो बताओ यार, कोई तो बोलो, कोई तो बोलो।
सर एक और क्वेश्चन दो ना।
एक और दें क्या?
Yes sir.
Concept दो क्वेश्चन में नहीं हुआ क्या? चलिए अगर आप कहते हैं तो हम दे देते हैं एक और, देख लेते हैं कोई क्वेश्चन और। दो ही क्वेश्चन हमने ढूंढे थे आपके लिए।
चलिए हम खुद ही डायरेक्ट लिख लेते हैं question. Question number third is next like this. Calculate the calculate the E three for zinc two Z N two positive, इसके लिए E three निकालना है। और बच्चों आपको गिवन दिया गया है, गिवन दिया गया है आपको Z N two positive to zinc का दिया गया है zero point seven six volt, और दूसरा आपको एक पहला ही दिया गया है, दूसरा आपको दिया गया है दूसरा एक मिनट है हम दे रहे हैं आपको। अच्छा इसको प्लस करिए, ठीक है ना, इसको प्लस करिए Z N, और ये आपका हो जाएगा Z N two Z N positive, ये आपका दिया है zero point three six volt. चलिए कैलकुलेट करो इसको, इसको कैलकुलेट करिए, थोड़ा जल्दी करो बेटा। समय की नजाकत को देखते हुए बच्चों, मैंने जैसा कि आपको बताया था ये समय ऐसा है कि इसकी कोई पूंछ नहीं है, तो इसलिए मैं इसको पकड़ भी नहीं पाऊंगा, समझ रहे हैं। इसलिए समय की नजाकत को देखते हुए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग जल्दी करोगे।
Sir zero point five eight volt.
Okay, और बच्चे, और किसने, और किसका निकला आंसर? फास्ट करो, फास्ट करो, फास्ट करो।
Sir minus zero point two volt आ रहा है।
Yes sir, minus zero point two volt.
जिस बच्चे का पहला वाला ने आंसर दिया है वो अपने आंसर को एक बार रीचेक करें, क्योंकि जहां जा
Sir yes sir, minus minus zero point two volt आ रहा है।
बस, क्योंकि सर जहां जो है वोटिंग ज्यादा हो जाएगी तो फिर जो है प्रधान वहीं का बनता है, तो इसलिए आंसर उसी का हो जाएगा मान्य, समझ रहे हैं ना। चलिए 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 चलिए, मैं भी करूं, मैं करूं, चलो चलो देखो बच्चों, देखो सर पहला इक्वेशन क्या दिया है, पहला इक्वेशन क्या दिया है आप लोगों को। पहला इक्वेशन देने का क्या मीनिंग है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि sir Z N two positive से आपका जो है जेड एन पॉजिटिव बन रहा है, और लेकिन सर इसके लिए जो ई वन की वैल्यू उसने दी थी zero point seven six volt दी थी, ठीक है ना। दूसरा देखिए, ओके, दूसरा क्या था सर, जिंक से आपका क्या बन रहा था, जेड एन पॉजिटिव आयन बन रहा था। इसके लिए ई टू की वैल्यू कितनी दी थी, zero point three six volt दी थी। यहाँ पे आप N one is equal to one और यहाँ पे आप N two is equal to two लगा, एन टू भी आप वन लगा लोगे, वन ही लगाओगे, यस सर बिल्कुल वन वन लगाएंगे। तो सर एन थ्री तो आपका टू है। सुनो बच्चों, सर जो मेन रिएक्शन है उसमें जिंक आपका रिएक्टेंट में है और Z N two positive product में है। हमें इक्वेशन फर्स्ट को इन्वर्स करना पड़ेगा। इक्वेशन फर्स्ट को क्या करना पड़ेगा, इन्वर्स करना पड़ेगा और उसमें इक्वेशन सेकंड को ऐड कर देना पड़ेगा। तो Z N positive से आपका क्या बन जाएगा बच्चों, Z N positive से Z N to positive बन जाएगा। और यहाँ पे E one is equal to minus zero point seven six volt में ये वैल्यू आ जाएगी, zero point seven six volt में ये वैल्यू आ जाएगी। करेंगे या नहीं करेंगे आप लोग बताओ, करेंगे क्या? बिल्कुल सर करेंगे। और दूसरी क्वेश्चन क्या है, जिंक से Z N positive ion और ई टू कितना बनेगा, E two zero point three six बनेगा। इससे तो सर इसको कैंसिल ही कर, हाँ हाँ बोलो, क्या कह रहा था लड़का, बोलो बच्चा, ऐसा ही आएगा नहीं आएगा, बोलिए सब लोग, से यस और नो।
इसका फर्स्ट।
Yes sir.
Yes sir.
Okay चलिए, तो अब एक काम करते हैं, वही एन थ्री निकाल दीजिएगा। N three is equal to N one E one plus N two E two divided by sorry E three R E three E three E three E three N three, तो N one one into E one कितना है, minus zero point seven six plus N two कितना है, one into zero point three six, divide करेंगे दो से तो ई थ्री कितना आएगा। अब मुझे बताओ फाइनल आंसर कितना आया बच्चा, minus of
Minus zero point two volt.
zero point two volt. This is the correct answer. चलिए अब बताइए डाउट किसी को है तो।
अब बताए,
सर यहाँ पर हमने फर्स्ट इक्वेशन को
फर्स्ट इक्वेशन को
फर्स्ट इक्वेशन को इनवर्स।
हमने फर्स्ट इक्वेशन को इनवर्स इसलिए किया है क्योंकि फर्स्ट इक्वेशन में क्या था, ये जो पहली इक्वेशन मैंने बनाई थी ना ये वाली, इसमें जिंक टू प्लस रिएक्टेंट में था, लेकिन जिसको मुझे कैलकुलेट करना था वो तो प्रोडक्ट में है, तो आप कैसे कर दोगे? समझाना बात। हमें तो उसे इस Z N to positive को प्रोडक्ट में डालना पड़ेगा, तो जब प्रोडक्ट में डालूंगा तभी तो मुझे ये वाली इक्वेशन ऑब्टेन होगी, नहीं तो बच्चा ये इक्वेशन ऑब्टेन ही कैसे होगी?
Yes
ये तो सारी परमात्मा की देन है। <laughs> समझ रहे हैं ना? बड़े बेटा आगे बोलिए, अब तो बोलो।
यस सर, पता चल गया।
चलो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। तो आइए एक नई बात और मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूं। इसका नाम है कंसंट्रेशन सेल। इसका नाम है कंसंट्रेशन सेल। अब सर ये कंसंट्रेशन सेल फिर कहां से लाए आप? एक और नई कहानी। कहानी कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल सी बात है, बहुत ही सिंपल सी बात है। कंसंट्रेशन सेल की कहानी सुनो भाई, पहले कहानी सुनो फिर मजा फिर मजा आएगा इसमें। देखो कंसंट्रेशन सेल ऐसा बोलते हैं कि बच्चों सपोज मेरे पास ये कोई एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल था, एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जिसमें एक ही मेटल का एनोड बना होता है और एक ही मेटल का कैथोड भी बना होता है। मान के चलिए सर मैंने जिंक, ओके सॉरी, मान के चलिए बच्चों मैंने क्या किया,
सर ये ड्रॉ थोड़ा नीचे करो ना, ऊपर कट हो रहा है।
हाँ बस बस इतना ही करना था। मान के चलिए मैंने जिंक का ही इलेक्ट्रोड लिया, इधर है तो इधर भी जिंक का ही इलेक्ट्रोड लूंगा। मतलब एक ऐसा सेल जिसमें एक ही मेटल का एनोड भी होगा और एक ही मेटल का कैथोड भी होगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है क्या?
एक ऐसा सेल इन विच, ठीक है ना, इलेक्ट्रोड हम जिसको बोलेंगे कैथोड एंड एनोड जो है एक ही मेटल से बने हुए होते हैं, उसको बोला जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो मैं यहां पे लिखूंगा एक ऐसा सेल, इस cell in which cathode as well as anode are anode are made up of same type of metal, same type of metal। प्यारे बच्चों, मैं क्या कहना चाहता हूं जरा मेरी बात दोबारा सुनिएगा। मैंने आपको बताया कि एक ऐसा सेल, एक ऐसा कंसंट्रेशन सेल जिसमें एनोड भी एक ही मेटल का बना होता है और कैथोड भी एक ही मेटल का बना होता है। जैसे मैंने कहा एनोड पे अगर मैं कहता हूं एनोड, मान के चलिए मैंने जिंक से बनाया तो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होगा नहीं होगा? बोलिए सब लोग, जोर से बोलिए, जोर से बोलिए, बोलो, ऑक्सीडेशन होगा नहीं होगा?
Yes.
तो जिंक से आपने दो इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो जिंक का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। तो सर कैथोड पे ये कैसे होगा? कैथोड पे प्यारे बच्चों, कैथोड पे होगा Z N to positive से, Z N to positive में आप दो इलेक्ट्रॉन को ऐड करेंगे तो ये जिंक बनेगा। तो आप देखिए एनोड जिंक का ही एनोड है, जिंक का ही कैथोड है, जिंक का ही एनोड है, जिंक का ही कैथोड है। तो मैंने कहा अगर जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, जिंक का oxidation potential plus X volt है तो जिंक का रिडक्शन पोटेंशियल कितना हो जाएगा, E naught, E naught कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ एक्स वोल्ट।
Minus of x.
समझ में आई बात? तो total E of cell potential, standard electrode potential कितना हो जाएगा, बोलो शाबाश।
Zero.
अरे जीरो होगा नहीं होगा? अरे बोलो यार, कुछ गलत तो नहीं बोल रहा हूं ना, समझ में आया बिल्कुल आपको? बोलो, बहुत बढ़िया सी बात बोल रखी है मैंने आप लोगों से।
Last time repeat,
क्या बोले बेटा, आवाज नहीं आ रही यार, क्या बोलना चाहते हो?
Sir last time repeat करो ना।
last time फिर से रिपीट करो।
लास्ट टाइम रिपीट करो वैसा बोल रहे हैं।
अच्छा, मैं ये कह रहा हूं कि आपने देखा ऑक्सीडेशन, सपोज मैंने कहा एक्स वोल्ट है, प्लस का एक्स वोल्ट है, रिडक्शन मैंने कहा माइनस एक्स वोल्ट है। जब ऑक्सीडेशन प्लस में है तो रिडक्शन सर उसके जाहिर अपोजिट साइन में आएगा।
जब अपोजिट साइड में आएगा तो E naught cell, E of the oxidation plus E naught of the reduction, तो plus x minus x zero आएगा नहीं आएगा? आएगा ना बेटा जीरो। तो कंसंट्रेशन सेल के लिए हम लोग जनरली ई not की वैल्यू कितना लेते हैं, जीरो के इक्विवेलेंट लेते हैं। समझ रहे हैं ना? अब सुनो, इधर सुनो, ई not cell zero लेते हैं। अब सुनिए सर, एक बात बताइए आप हमको, हम आपको एक नई बात बताने जा रहे हैं। सुनो इधर, कुछ बच्चे लेफ्ट कर दिए हैं, क्या बात है, कहाँ गए, क्या हुआ बेटा, समझ में नहीं आ रहा है क्या आप लोगों को? कहाँ गए, कुछ बच्चे लेफ्ट हो गए हैं अभी। मान के चले कोई H two of the gas है और यहाँ पे ये H positive of C one concentration है, है ना। मान के चलिए मैंने कहा ये C one concentration है, बीच में एक सॉल्ट ब्रिज लगा दिया है, तो H positive वाला आपका C to concentration वाला हो जाएगा और साथ में आपको यहाँ पे मैं दे देता हूँ H two आपका गैस है, तो ये H two one A T M होगा, ये भी आपका वन ए टी एम होगा। तो इसके लिए देखो, इसके लिए देखो ई नॉट और ई टू, देखो ई ई सेल क्या हो जाएगा, E cell is equal to E naught minus zero point zero five nine upon N log of the product upon reactant, यही होगा नहीं होगा? तो देखो सर एच टू से आपका क्या बना, H positive बना नहीं बना, इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो सर यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होंगे, दो होंगे नहीं होंगे। इधर देखो दूसरा ही question sir, two H positive, इसका कंसंट्रेशन सी टू है और ऊपर वाले का सी वन है। यहां से सर आप क्या करेंगे, इसमें दो इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो इसको सर क्या बनाएंगे, एच टू बनाएंगे नहीं बनाएंगे, गलत तो नहीं है ना। इससे सर इसको कैंसिल करिए तो two H positive C two, two H positive C two is equal to क्या हो जाएगा, two H positive C one होगा या नहीं होगा, बोलिए, होगा ना। अब देखो सर ई सेल में, ई सेल इधर लिख रहा हूं, देखो E cell is equal to E naught की वैल्यू क्या हो जाएगी, zero minus zero point zero five nine upon कितना हो जाएगा टू, और ये कितना हो जाएगा लॉग ऑफ देखो C one upon C two का स्क्वायर। क्या ये बात सबको समझ में आ गई क्या, बोलिए, बोलो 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 शाबाश।
Yes sir.
Yes sir.
Zero point zero five nine upon two zero point sorry.
Zero point zero five nine upon two into two log C one upon C two, ऐसा लिख दूं क्या? इससे इसको कैंसिल कर दूं क्या? तो E is equal to minus of zero point zero five nine log of the C one upon C two लिख दूं क्या? ये इक्वेशन आया नहीं आया? बोला बोलो बेटा, शाबाश, बोलो बोलो।
Yes sir.
Sir अगर आप इसके आगे का साइन प्लस कर दोगे तो zero point zero five nine log of C two upon क्या हो जाएगा? सी वन हो जाएगा। अब बताओ भाई, समझ में आई बात क्या?
Yes sir.
बोलो बोलो बोलो। चलो देख लो एक बार, दस सेकंड के लिए इसको देख लो क्या क्या किया मैंने। देखो बेटा, कहीं पे किसी भी बच्चे को अगर कोई भी बात कहनी है,
सर ये लेफ्ट मोस्ट वाला पार्ट रिपीट करो ना सिर्फ।
ये वाला,
नहीं नहीं, इस साइड वाला एकदम।
अच्छा ये वाला,
Yes sir, yes.
ये वाला ना, ये
यस सर, वही।
देखो, ये इक्वेशन सपोज आपको कोई एक इक्वेशन ऐसी दी गई है, ये सेल का रिप्रेजेंटेशन है, तो H two से H plus, यहाँ पे देखो H two से H plus C one concentration वाला है, अब प्रेशर इसका वन ए टी एम है, और दूसरा H two plus से H two, यहाँ पे देखो तो मैंने इसको बैलेंस किया तो दो H लगाऊंगा नहीं लगाऊंगा, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन दो है तो प्रोडक्ट में दो लगेंगे, यहाँ भी दो दो लगेंगे, तो इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कैंसिल हुआ तो टू H plus reactant में टू H plus product में बचा बचा बेटा देखो शाबाश। अब देखो प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, ये आपको नर्स्ट ने दी हुई इक्वेशन है, ये आप तो पहले से जानते हैं। सर इस इक्वेशन में रखें इस वैल्यू को, तो इधर रख दिया देखो, तो ये E is equal to zero minus E naught की value zero, zero minus zero five nine upon क्या हो जाएगा two log of C one upon C two का स्क्वायर। स्क्वायर क्यों? क्योंकि सर इस एच एच के आगे दो दो है ना, एच एच के आगे दो दो टू टू स्टोइकियोमेट्रिक है तो स्क्वायर में आएगा, तो लॉग टू लॉग इसको ऐसे सॉल्व करेंगे ना mathematical rearrangement, two log C one upon C two, two log C one upon C two, तो यहाँ दो से दो कैंसिल होगा नहीं होगा, क्योंकि आपने आपने एक इक्वेशन पढ़ा होगा log x to the power n, तो ये log है, ये x है, इसकी पावर n है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है n log x। ऐसा होता नहीं होता है बोलो सर?
यस सर, होता है।
बिल्कुल यही।
लेकिन कंसंट्रेशन सेल का और इसमें क्या कनेक्शन है सर?
हाँ तो किसमें बेटा? अच्छा
कंसंट्रेशन सेल और इसमें।
अच्छा एक मिनट है, ये समझ में आ गया ना आपको?
Yes sir.
अच्छा अब आप बताओ क्या बोलना चाह रहे थे, बोलो।
आपने जो अभी कंसंट्रेशन सेल वाला कंसेप्ट समझा और ये वाला, तो उसमें डिफरेंट मतलब कनेक्शन क्या है दोनों का?
कनेक्शन ये है, आपको ये लग रहा होगा सर ये तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, ऐसा ही लग रहा है क्या?
ऐसा लग रहा है।
Yes sir.
अब आप स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड में या तो आप उसको या तो कैथोड पे ले सकते हो या एनोड पे ले सकते हो, दोनों जगह आप नहीं ले सकते हो। ले सकते हो क्या? नहीं।
No sir.
तो यहां पे आपको कैथोड भी किसका है और एनोड भी किसका है, एक ही एलिमेंट का है या नहीं है?
Yes sir, hydrogen का।
हाँ, तो अब बस अब आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए ये डिफरेंस है इसमें। क्लियर हुई बात या नहीं बोलो? अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट लाइनें आप लोगों के सामने लिख देना चाह रहा हूं, आपको बस थोड़ा सा ध्यान से सुनना है, ठीक है। चलिए आइए, इसको मैं अभी पूरा इसको इरेज नहीं कर पाऊंगा क्योंकि हमें कुछ चीजें देखनी है। ओके, देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखो बच्चों, हमने आपको पहले कुछ बात बताई होगी, अभी मैं कुछ बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखने जा रहा हूं जो आपको बिल्कुल नोट करना है। देखिए क्या लिखने जाता हूं, मैंने आपको बताया था बच्चों, जब ई सेल की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो सेल क्या होगा, क्या होगा बोला था? अरे बोलो तो सही, स्पॉन्टेनियस बोला था ना। दूसरा सुनो, अगर मैंने अगर मैंने suppose C two is greater than C one लिखा, ये वाला सेल में देखो, तो हमेशा ये ऐसा होता है, सेल तब भी स्पॉन्टेनियस होता है। क्या कहने का मतलब ये है, या कहने का मतलब इस सेल में देखो C two right hand side में है, C two R H S में है, और सी वन कहाँ है? अरे बोलो यार, कहाँ गया आप लोग? एल एच एस में है। तो अगर मैं कहूंगा कंसंट्रेशन ऑफ, देखो concentration of R H S अगर ग्रेटर देन होता है concentration of L H S से, तो वो सेल भी हमेशा स्पॉन्टेनियस होता है। Concentration of R H S is always always greater than <clears throat> concentration of L H S for a cell to be a spontaneous. किसी भी सेल को स्पॉन्टेनियस होने के लिए कंसंट्रेशन का डिफरेंस बड़ा मेजर करता है। क्या मैंने अपनी बात आप लोगों के सामने सही से कह दी है या नहीं? बोलो।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई बात मुझे कहनी है तो वो बोल सकता है।
सर एक बार रिपीट करो ना।
हाँ एक मिनट, क्योंकि समय अब हमारे रखने का हो गया है, रखने का मतलब क्लास होने का हो गया है। एक मिनट बेटा, बस बस बस। मैंने आपको क्या बताया था, सेल ई एम एफ, सेल का ई एम एफ पॉजिटिव कब होगा? जब E is equal to positive value आएगी। अब यहाँ ये लास्ट इक्वेशन देखिए, इसमें C two upon C one है ना, तो जब C to की वैल्यू ज्यादा होती है C one से तभी सेल स्पॉन्टेनियस होता है। और या देखो या देखो ये सेल का रिप्रेजेंटेशन है, इसमें अगर राइट हैंड साइड वाले का कंसंट्रेशन अगर ज्यादा है comparison to the left hand side, तो आप तब भी बोलेंगे सर सेल स्पॉन्टेनियस होगा, मतलब आर एच एस कंसंट्रेशन ज्यादा होना चाहिए एल एच एस से, तो सेल हमेशा हमेशा स्पॉन्टेनिटी की तरफ जाएगा। Student this is the very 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 important. अब बताइए क्या मैंने अपनी बात सही से कह दी है क्या?
Yes sir.
तो बच्चों किसी को आज के लेक्चर में कोई डाउट है?
No sir.
No sir.
No sir.
सभी को अच्छे से समझ में आया होगा शायद, मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों से।
Yes sir.
तो ठीक है बच्चों, अब क्लास को रखने का समय हो गया है, आप लोग भी थोड़ा सा थक गए होंगे, और इसको स्टडी करिए, रिवीजन करिए, क्वेश्चन को देखिए। आप लोगों के पास बुकलेट्स होंगी, किसी के पास जो भी बुकलेट है उससे क्वेश्चन सॉल्व करिए और क्वेश्चन धीरे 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 करके आगे बढ़ाइए। समझ रहे हैं?
Okay. Yes sir.
Yes.
Yes sir.
चलिए बच्चों, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में।
Okay sir, thank you sir.
Thank you sir, bye sir.
Thank
Okay बेटा।
Thank you
you sir, bye.
Thank you sir, bye sir.
sir, bye sir.